नमस्कार आप देख रहे हैं अरितम और मैं आपके साथ अनूरा जोरा भारत में हर वर्ष गनपती महत सव व्यापक धूम धाम से मनाया जाता है लेकिन 2024 में इस पवित्र तहार को स्लामिक चरमपंतियों द्वारा कई जगहों पर निशाना बनाया गया बावजुद इसके धार्मिक सोहार्ट और गंगा जमुना तहजीब जैसी बिना सरपैर की बाते करने वाले उसकी करन्ट के थेकेदारों की चुप्पी ने गहरे सवाल खड़े किये हैं और हिंदू धरम को सबसे बड़ा धक्का तो करनाटक में लगा है जहां इदे मिलाद के लिए हर मोड पर ट्राफिक से लेकर पुलिस की व्यवस्ता की गई थी वहीं गनेश चतूर्थी के जश्ने पर भगवान गनेश की मूर्थी को कैद कर दिया गया जरसल 16 सितंबर को इदे मिलाद पर पूरी ट्राफिक पोर्स अलट मोड पढ़ दी तो दूसरी तरफ हिंदु धरम के तोहार पर भगवान की मूर्थी को ट्राफिक और लौ एन ओर्डर का हवाला देते हुए पुलिस वैन में ले जाया गया क्या भगवान गनेश की भीड को नियंतरिक करना इतना मुश्किल था या फिर ये हिंदु तोहारों के प्रत्ति प्रशाशन की दोहरिमान सिक्ता का प्रणाम था इस तरह की घटनाए हमें यह सोचने पर मजबूर करती है कि क्या ये वही धर्म निर्पेख्षता है जिसका दावा कॉंग्रेस की सरकारी करती है वही गुजरात के कच जिले और सूरत शहर में गनेश उत्सव के तोरान पत्थर बाजी की घटनाए भी दर्श की गई डिपोर्स की अनुसार इसलामिक समुदाय को कुछ नाबालिकों ने गनपती पंडालों और जुलूसों पर हमला किया जिससे तनावपूर माहौल बन गया इसके बाद स्थान्य समुदायों ने जो महागे हिंदू लोग ते पुलिस में शिकाया दर्श कराई और बड़े पैमाने पर ग्रोध प्रदर्शन किये इसके अलावा एक एहम जानकारी जो निकल कर सामने आई है वो ये है कि सूरत में जो भगवान गनेश की मूर्ती पर हमला हुआ उसे एक नाबालिक लड़के ने अंजाम दिया था कहा जा रहा है कि गनेश प्रतिमाओ पर पत्थर बाजी और पानी फेकने की ट्रेनिंग उसे एक मदर्से में तीन महीने से मिल रही थी उसने अपने साथ 6 अन्य नावाली को कोई खटा करके गिरहों बनाया था इस गिरहों ने 10 प्रतिमाओं पर पत्थर बाजी की शादु स्रची थी इसके अलावा राजिस्तान के भीलवाडा में भी गनेश विसर्जन के दौरान पूजा पंडालों में जानवरों के अंग मिले इसके बाद लोगों ने प्रदर्शन किया भीलवाडा के शाहपुरा इलाके में स्कूल और बजार भी बंद कर दिये गए तो उत्तरपरदेश के माहोबा में भी गनेश विसर्जन के दौरान हिंदू पर कटर पंतियों ने बाल्टी और पत्थरों से हमला कर दिया ये पहली बार नहीं है जब इस मोहत्सव में या किसी अन्य मोहत्सव में हिंदू तोहारों को निशाना बनाया गया हो इससे पहले भी चरम पंतियों ने हिंदू तोहारों में भंग दालने की कोशिश की है देश्ट के विभिन हिस्सों में चरम पंतियों द्वारा हिंदू तोहारों पर हमले अब बढ़ते जा रहे हैं 2022 में भी महराष्ट के कमाठी पुरा में गनेश मूर्ती पर अंडे फेके गए थे जिससे हिंदू समुदायों में भारी आक्रोश फैल गया था गुजरात के वडोधरा में भी जनपती जुलूस पर चरम पंतियों द्वारा हमला किया गया था जिसमें 13 लोगों की गिरफ्तारी हुई थी अब इन सब के भी सवाल ये उठता है कि कल तक जो लोग देश में गंगा जमुनी तहजीब पहवाला देकर हिंदू धरम को कोस्ते थे आज वही लोग इन हमलों पर चुप्पी साधिक क्यों बैठे है इन मामलों में अभी तक किसी बड़े मुस्लिम नेता या मौलाना की औ देश की उभरती हुई बहुभाशी मल्टी मीडिया रितम एप का नया वर्जन लॉंच कर दिया है इस नए अपडेट के साथ मिलेंगे आपको धेर सारे मज़ेदार फीचर्स जैसे ही आप एप खोलेंगे आपको सबसे ताजी खबरों का सेक्शन लेटिस्ट न्यूज मिल और हां सिटीजन जर्नलिज्म को बढ़ावा देने के लिए वीडियो सेक्शन भी है यहां आप अपने इलाके की बातें सब तक पहुचा सकते हैं खासकर महिलाओं और युवाओं के लिए भी अलग-अलग टैब्स हैं जो उनकी बसंद और जरूरतों को ध्यान में रख कर बनाए गए हैं तो अब इंतजार कैसा है फटाफट गूगल प्ले स्टोर या आई ओएस पर जाए और रितम आप डाउनलोड कीजिए सबसे पहले पाईए अपडेटेड न्यूज